दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं आज संडे है और मैं हर संडे को क्यू एन ए लेकर आने की कोशिश करता हूं। मैंने कल एक कम्युनिटी पोस्ट किया था, आप बगल में देख पा रहे होंगे, जिसमें करीब 172 लोगों ने अपना सवाल पूछा है, उसका जवाब मैं देने का कोशिश करूंगा। देखिए, ये वीडियो 10 से 15 मिनट में जितने लोगों का मैं जवाब देने की दे पाता हूँ उतने लोगों को मैं कोशिश करता हूँ जवाब दे पाऊँ। अगर आपका कॉमेंट का जवाब नहीं दे पाता हूँ तो इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो भी बनाना संभव नहीं होता है। इसके अलावा अगर आपका सवाल रह जाता तो फिर मैं अगले शनिवार को कम्युनिटी पोस्ट करूंगा, वहां पर आप अपने सवाल रख सकते हैं, आपकी जवाब भी अगले Sunday QNA जब आएगी उसमें मिलने की कोशिश रहेगी। अब आइए पूरे विस्तार से पूरी जानकारी मैं बताता हूं, जिन्होंने भी जो पूछा है उसका जवाब मैं देता हूं। जैसे यहाँ पर आशुतोष ने पूछा है कि सर इलेवेंथ का जो मेरिट लिस्ट है वो कब आएगा और जो स्कॉलरशिप का पैसा है वो कब आएगा। तो देखिए, इलेवेंथ का मेरिट लिस्ट कभी भी जारी हो सकता है, इसका डेडलाइन ऑलरेडी ख़त्म है, ये कभी भी आ जाएगा। आपको बस चेक करना है या हमारे साथ अपडेट रहना है, आएगा तो मैं इसका अपडेट दे दूंगा। रही स्कॉलरशिप, यानी आपने दसवीं पास किया इसके बारे में पूछ रहे हैं, तो इसका पैसा भी आपको जो है जुलाई महीने में ही जारी हो जाएगा। आपको समय समय पर स्टेटस देखना है, आपका रेडी फॉर पेमेंट है, मतलब कभी भी पैसा आ जाएगा जुलाई महीने में ही। इसके बाद अगला जो एक भाई है जो कि मस्जिद स्टडी सेंटर है, इनका एक सवाल है कि मेरा आपसे एक सवाल है कि आप शादी कब कर रहे हैं या फिर हो चुका है। तो देखिए, मेरा शादी अभी नहीं हुआ है। अब आपकी इच्छा क्या है कि मैं शादी कर लूँ, आप ये बताएं, क्योंकि ये पूछे भी है कि अगर शादी आपका नहीं हुआ है तो यदि हो चुका है तो आप वीडियो के लिए टाइम कैसे निकालते हैं। आपका हर एक वीडियो बहुत ही अच्छी बनती है, एक वीडियो बनाने में बहुत टाइम भी लगता है, आप कैसे मैनेजमेंट करते हैं। तो सबसे पहले बात, मैंने शादी किया नहीं है, इसीलिए शादी मैंने नहीं किया ताकि मैं आप लोगों को समय दे पाऊँ, जो भी अपडेट हो उसको मैं समय टू समय दे पाऊँ। शादी होने के बाद बहुत सारे समय जो ही इधर उधर में चला जाएगा, इसलिए मैं अभी तक शादी नहीं किया हूँ और शादी करने का अभी कोई प्लान नहीं है अगले दो सालों तक। बाकी देखते हैं आगे जो भी होगा मैं आपको बताऊँगा ही। अब अगला सवाल प्रिंस का है। प्रिंस का कहना यह है कि आप अभी जो है कौन सा कैमरा और कौन से लैपटॉप यूज करते हैं। तो मेरे पास अभी जो है, जो वीडियो आप देख पा रहे हैं, एक कैमरा है जो कैनन, ये कैनन का ही है, 200D जो मार्क टू आता है वो है। इसके अलावा मैं बता दूं, मेरे पास लैपटॉप आसूस का है आई फाइव, जिसमें चार जी बी, करीब आठ जी बी रैम है, पाँच सौ बारह एस एस डी है। हालांकि मैं उससे अब यूज नहीं करता हूं, मैं डेस्कटॉप यूज करता हूं, आई फाइव प्रोसेसर का वो बना हुआ है वही यूज करता हूं। अब एक भाई का कहना है कि पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप नहीं मिला है 2023-24 वाला, इसका वीडियो बनाइए। तो अगर देखिए, अगर आपने इसका अप्लाई किया है, नहीं मिला है, तो आपको स्टेटस देखना है कि वहाँ पर आपने क्या गलती किया, उसको पहले सुधारना आपको होगा। बाकी इसका नया जब अप्लाई होगा 24-25 के लिए, उस पर मैं वीडियो लाऊंगा कि कैसे उसके लिए अप्लाई करना है। आधार लिमिट क्रॉस पर वीडियो बनाइए। चलिए भाई, इस पर कोशिश करेंगे जल्दी एक वीडियो लाने का। एक भाई का कहना है भैया आप अपना मीटअप कब रखिएगा? देखिए मीटअप रखने की हमारे भी कोशिश होती है, लेकिन यही है समय की कमी हो जाती है, क्योंकि इतना सारा अपडेट देना रहता है कि पूरा दिन रात ऐसे ही चला जाता है, पता ही नहीं चलता है। तो मीटअप अगर मैं रख भी पाऊँगा तो मैं अपने होम डिस्ट्रिक्ट में रख पाऊँगा। मेरा होम डिस्ट्रिक्ट सीतामढ़ी है, अगर आप कहेंगे तो सीतामढ़ी में मैं मीटअप रख सकता हूँ। तो आप बताएं कि सीतामढ़ी में अगर रखा जाए तो किस पैलेस पर रखा जाए, ताकि आप सभी हमसे मिलने आ सके और हमें भी इच्छा होती है कि आप लोगों से मैं मिलूँ। इसके बाद एक भाई का कहना, राहुल सर वो जो बकरी पालन वाला फॉर्म हुआ फिलअप हुआ था तेरह हज़ार पाँच सौ रुपया वाला, उसका क्या हुआ? देखिए बकरी पालन का अभी जो है कोई भी अपडेट नहीं आ रही है। जब तक कोई अपडेट नहीं आएगी मैं अपडेट आपको नहीं दे पाता हूँ। तो अपडेट आने दीजिए, अपडेट जो भी आएगा मैं आपको अपडेट दूंगा। इसका कोई मेरिट लिस्ट अभी तक नहीं आया है। एक भाई का कहना है कि सर अगर मैं टाटा फ्री स्कॉलरशिप में ग्रेजुएशन का अप्लाई करता हूँ और उसमें कॉलेज का एडमिशन रिसिप्ट लगेगा तो मेरे पास नहीं है तो क्या करें? तब वैसे स्थिति में अगर आपके पास रिसिप्ट नहीं है तो फॉर्म को आप नहीं अप्लाई कर सकते, नहीं कर सकते हैं। और करना है तो आपको कॉलेज से क्या करना है, फ़ी स्ट्रक्चर बनवा लेना है, उसके माध्यम से आप जो है इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक भाई का कहना है इन्होंने बी आर ए बी यू में अपना एडमिशन के लिए अप्लाई किया था, सेकंड मेरिट लिस्ट में इनका नाम आया था, लेकिन इन्होंने नाम नहीं लिखवाया। तो वैसे स्थिति में इनका थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आएगा या नहीं, इसके बारे में पूछ रहे हैं, तो आपका नाम नहीं आएगा। आपको अब स्पोर्ट एडमिशन में ही नामांकन करवानी होगी। आप स्पोर्ट एडमिशन के लिए इंतजार करिए। अब अब एक भाई का कहना है सर ट्वेल्थ क्लास का स्कॉलरशिप कब तक मिलेगा? सब कुछ हो गया है, सिर्फ पेमेंट इनका जो है दिखा रहा है, वेट वेट फॉर पेमेंट दिखाता होगा इनका। तो देखिए इसका भी पैसा आपको जो है जुलाई महीने में आ जाएगी। जैसे ही डिपार्टमेंट के पास राशि आएगी सभी कैंडिडेट का पैसा जो है ये मिलना शुरू हो जाएगा। एक भाई का कहना है कि भैया बताइए क्या बीए पार्ट वन का एडमिशन कराने के बाद पॉलिटेक्निक कर सकता हूँ, और पॉलिटेक्निक करने के बाद ये पूछ रहे रेलवे में लोको पायलट बन सकते हैं क्या? तो देखिए सबसे पहली बात कि आप अगर बीए पार्ट वन में एडमिशन करवा चुके हैं तो आप पॉलिटेक्निक नहीं कर सकते, कोई एक ही चीज़ कर पाएंगे, या तो पॉलिटेक्निक करिए या ग्रेजुएशन करिए। और दूसरी बात रही रेलवे लोको पायलट में, तो इसमें दसवीं आईटीआई चाहिए और डिप्लोमा भी चाहिए। तो डिप्लोमा में कुछ ब्रांचेज होते हैं, उस ब्रांच से अगर आप पॉलिटेक्निक करेंगे तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए नोटिफिकेशन आपको देखना होगा। अब एक भाई का कहना है कि पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में इन्होंने बाईस तेईस और चौबीस तेईस चौबीस के लिए इन्होंने अप्लाई किया था, इनका जो है वेरिफिकेशन पेंडिंग है, कब तक वेरीफाई होगा? तो ये डिटेल आपको देखकर आप हमें ये बताते कि ये जो वेरिफिकेशन स्टेटस है आपको कहाँ पर पेंडिंग है, तब बताया जा सकता है। हालांकि ये जो भी प्रक्रिया है इसको जल्द से जल्द पूरी करने की बात कही गई है, तो ये वेरिफिकेशन प्रक्रिया आपका जल्द से जल्द जो है पूरा हो जाएगा। एक भाई का कहना है भैया पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप 2022-23 का नहीं मिला है, सात मंथ हो गया है, होम डिस्ट्रिक्ट कम्युनिटी दो मंथ से पेंडिंग है, प्लीज़ बताइए कब तक रुपया आएगा। देखिए ये जो पेंडिंग वाली प्रोसेस है, जब तक ये कंप्लीट आपकी नहीं हो जाती है, जब तक ये राशि नहीं मिलेगी। और बहुत सारे कैंडिडेट का अभी भी पैसा बाकी है, ऐसा नहीं कि आप इकलौता है, बहुत सारे कैंडिडेट का पैसा नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि डिपार्टमेंट के पास पैसा होगी तभी वो ये सभी प्रोसेस को फास्ट करता है। तो अभी वेट कर लीजिए, जैसे ये सभी प्रक्रिया होगी फिर आपको राशि मिल जाएगी। इसके अलावा एक कैंडिडेट का कहना है कि सर सेशन 2024 से 26 में क्या डीएलएड के लिए अभी कोई स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई हो रहा है? तो बिल्कुल अभी कोई स्कॉलरशिप का अप्लाई नहीं हो रहा है। आपके लिए एक स्कॉलरशिप चलेगी जो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप चौबीस पच्चीस के लिए जब आवेदन होंगे तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एक भाई का कहना है सर सीजीएल का फॉर्म भरते समय ग्रेजुएशन का जो मार्क्स है परसेंटेज में कौन सा डाले, ऑनर्स का या टोटल? तो यहाँ पर ऑनर्स वाला जो परसेंटेज है आप वहाँ पर दे सकते हैं। इसके अलावा एक भाई का कहना है कि आपका टेंथ कब कंप्लीट हुआ था और टेंथ में कितना परसेंट आया था। मेरा टेंथ भाई 2016 में मैंने कंप्लीट किया था और मेरा परसेंटेज रही तो मेरा जो है वही करीब उनसठ परसेंट के करीब में मेरा नंबर था। यही है, एक परसेंट से फर्स्ट डिवीज़न मेरा छूटा हुआ था। एक भाई का कहना है कि मेरा एक सवाल है कि इनका कहना है कि घर बनाने के लिए जो गांव में बहुत सारे लोगों को पैसा मिला है, लेकिन इनको जो है इकलौता ये है इनको पैसा नहीं मिला है, तो इसके लिए चाह रहा है कि एक वीडियो बनाए। तो देखिए मैंने एक हाल ही में आपने देखा होगा पीएम आवास योजना के ऊपर वीडियो बनाया था। अगर उस वीडियो को देखा होगा तो उसमें मैंने पूरी पात्रता बताया था। अगर आप उसको फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। देखिए पैसा नहीं मिलने के पीछे कारण हमें ये लगता है कि आप होगा क्योंकि आपने इसके लिए अप्लाई ही नहीं किया होगा, क्योंकि इसके लिए आपको जो है अप्लाई करना होता, सीधा पैसा नहीं मिलता है किसी को भी। अप्लाई करने के बाद प्रोसेस होता है, उसको पूरा करेंगे तभी पैसा मिलेगा। तो एक बार देख लीजिएगा, वो वीडियो चैनल पर हाल ही में मैंने बनाया था, उसका पात्रता अगर फुलफिल करते हैं तो आप अपने जो जनप्रतिनिधि है, मुखिया है, वार्ड पार्षद है, पंचायत समिति, उनके मदद से जो है आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एक भाई का कहना है सर टेंथ ट्वेल्थ दोनों का अप्लाई कर सकते हैं टाटा फ्री स्कॉलरशिप। नहीं भाई, कोई एक ही बेनिफिट आप ले सकते हैं। टेंथ में अगर करना है तो ट्वेल्थ का नहीं करिए, ट्वेल्थ का डिटेल से करते हैं तो टेंथ का नहीं करिए, क्योंकि वेरिफिकेशन होगा फिर आपका ये जो है पैसा भी आपको नहीं मिलेगा। उसके अलावा एक भाई का कहना है सर मेरा पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप 2023 वाला स्कॉलरशिप दस हज़ार अभी तक नहीं आया, मैट्रिक वाला ये पूछ रहा है अभी तक नहीं आया, और ये शो करते तो डिपार्टमेंट फॉर पेमेंट शो कर रहा है, तो ये कब तक आएगा? तो इसके बिहाफ में मैं आपको बता दूं, ये तो लगभग बच्चों को पैसा मिल चुका है। अगर नहीं मिल पा रहा है तो एक बार आपको ये देख लेना चाहिए कि आपका जो अकाउंट है वो आधार सीडिंग है या नहीं। आधार सीडिंग है तो किस बैंक में है, कई बार ये लिखा हुआ रहता है डिपार्टमेंट फॉर पेमेंट, लेकिन पैसा आपके खाता में चला जाता है। तो आपको एक बार देख लेना, अगर फिर भी नहीं आया है तो राशि आपको आएगी। आप एक बार क्या करें, वहाँ पर इनके पोर्टल पर जाएंगे तो नंबर भी है और इनका ईमेल है, उनको मेल कर दीजिए ताकि विभाग को ये जानकारी मिल पाए। वैसे ये पैसा आपको मिलेगा, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं है। और अगला कमेंट धर्मेंद्र जी का है, इन्होंने कहा बता, पूछा है कि सर 2024 में इन्होंने बारहवीं पास किया है तो क्या टाटा फ्री स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं? और इन्होंने मगध यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया लेकिन अभी तक इनका जो है एडमिशन नहीं हुआ। तो देखिए इसका लास्ट डेट टाटा स्कॉलरशिप का 15 सितंबर तक है, आप अप्लाई कर सकते हैं। कहीं नामांकन ले रहे हैं तो उसका रिसिप्ट आप देंगे तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जैसे ही ये आपका एडमिशन हो जाता फिर आप अप्लाई कर लीजिएगा। अगला कमेंट समर का है, इनका कहना है कि ग्रेजुएशन सेकंड सेमेस्टर वालों को कितने प्रकार का स्कॉलरशिप मिलता है, तो इनको एक प्रकार का स्कॉलरशिप मिलता है, बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का ही बेनिफिट आपको मिलेगा। इसके अलावा एक भाई का कहना है कि मैंने एनएसपी और पोस्ट मैट्रिक का दो, दो हज़ार तेईस चौबीस वाला फॉर्म भरा है, तो क्या टाटा स्कॉलरशिप का अप्लाई कर सकता हूँ? तो सबसे पहले बात भाई कि आपको या तो एनएसपी का अप्लाई आपने किया तो पोस्ट मैट्रिक आपको नहीं करनी चाहिए। अगर आपने ये दोनों कर दिया तो मेरे ख्याल से इसका बेनिफिट आपको दोनों में से किसी को नहीं मिलना चाहिए। और दूसरी बात रही कि टाटा स्कॉलरशिप का, तो बिल्कुल टाटा स्कॉलरशिप आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अब अगला कमेंट दीपक का है, इनका कहना है कि सर मेरा एक सवाल है, इलेवेंथ एडमिशन में अप्लाई करते वक्त जो रिसिप्ट मिला है उसमें कॉलेज नाम चेंज करना है, कैसे होगा? हो सकता है आपने इस बार ही इलेवेंथ में अप्लाई के लिए किया है, तो अभी भी पोर्टल पर अपनी डिटेल को डालकर लॉगिन कर कर अपनी डिटेल को देखिए, अपडेट अगर हो पा रहा है तो कॉलेज चेंज कर सकते हैं, अपडेट नहीं हो पा रहा है तो आपका जो डिटेल है वो अपडेट नहीं होगा। एक भाई का शिवम सिंह का कहना है कि सर क्यू एन ए पिक नहीं करते हैं तो क्यों क्यू एन ए वीडियो बनाते हो? भाई मेरे देखिए ऐसा होता है कि बहुत सारे सवाल होते हैं तो सबका सवाल का जवाब दे पाना संभव नहीं होता है। जैसे ये वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, अब कुछ ही लोगों का जवाब होगा, तो ऐसा थोड़ी है कि मैं जवाब नहीं दे पाता हूँ और लोगों का, तो इसका मतलब कि वीडियो नहीं लाऊं। अगर आपको लगता है कि क्यू एन ए नहीं लाना चाहिए तो आप बिल्कुल कमेंट उसमें नहीं कीजिए ताकि मैं आपका जो सवाल है उसको पिक नहीं कर पाऊँ, अगर आपको लगता है तो। बाकी एक भाई का कहना है कि मेरिट लिस्ट कब आएगा और स्पोर्ट एडमिशन कब हो, हो सकता है। आपने ये नहीं पूछा है कि इंटर का कि ग्रेजुएशन का, वो पूछिएगा तभी तो समझ में आएगा। बाकी एक भाई का कहना है कि N S P cut off list Bihar board के ऑफिस से कब आएगा। N S P cut off list हर साल आता है लेकिन इस बार नहीं आया है। जब आपकी एडमिशन प्रक्रिया कहीं ना कहीं आप कंप्लीट करवा लेते हैं फिर ये जो लिस्ट है वो आने की संभावना है। टाटा स्कॉलरशिप जनरल कैटेगरी के बॉयज अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल आप भी अप्लाई कर सकते हैं। सर इलेवेंथ मेरिट लिस्ट कब जारी होगा? तो इलेवेंथ मेरिट लिस्ट कभी भी जारी किया जा सकता है। एक भाई का कहना है कि भैया मेरा, मेरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम फाइनेंशियल प्रॉब्लम है और मैं चाहता हूँ कि उस, उसे दूर करूँ तो कैसे ये होगा, इसका कोई ये चार है सुझाव बताने के लिए। तो देखिए, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हर को किसी के पास है, इसको सही आपको खुद ही करना होगा, इसके लिए कोई आपको साथ नहीं देता है। इसके लिए मैं आपको यही कहूँगा कि आप भाई चीज़ों को सीखिए, जैसे जिस भी चीज़ के बारे में आप जानना चाहते हैं, कुछ आपके अंदर स्किल है उस चीज़ों को सीखिए और उस स्किल पर आप काम कीजिए, कहीं ना कहीं काम कीजिए, कुछ पैसा कमाइए, मेहनत कीजिए। इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। फाइनेंशियल जो प्रॉब्लम है उसको आप खुद ही सही कर सकते हैं और अपनी मेहनत के बदौलत कर सकते हैं। अगला कमेंट खुशबू के द्वारा पूछा गया है, इनके द्वारा बोला गया है कि बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप 2023-24 का स्टेटस चेक किया तो उसमें इनको दिखाता है कि स्टूडेंट के द्वारा निवास प्रमाण पत्र अपलोड नहीं किया गया है। तो वैसे स्थिति में आप एक बार पुनः जो है लॉगिन कर कर देखिए, वहाँ पर डॉक्यूमेंट अपडेट की ऑप्शन आपको मिलेगी, आप वहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट को अपडेट कर दें ताकि ये प्रॉब्लम आपका जो है दूर हो पाएगा। अरविंद कुमार का कहना है love you too sir, love you भाई। इसके बाद अगला कमेंट है भाई का, एनएसपी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था 2023 में, क्या 2024 में फिर से अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। एक भाई का कहना है कि क्या सर आप यूट्यूब से कितना कमा लेते हैं और यूट्यूब पे ग्रो करने का कोई टिप्स दीजिए। देखिए, यूट्यूब से मैं उतना कमा लेता हूँ जितना हमें आवश्यकता होती है चीज़ों को लेने के लिए। मैं अपने परिवार के भी अन्य लोगों को भी जो भी चाहता हूँ वो दिलवा देता हूँ, इतना कमा लेता हूँ क्योंकि इसके ऊपर मैं काफ़ी मेहनत भी करता हूँ। अब आपने पूछा है कि इससे ग्रो करने का कोई टिप्स दीजिए, तो देखिए यूट्यूब पे ग्रो होना जो है भाई थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। अगर आप मेहनत नहीं करेंगे, कंटिन्यू मेहनत करना होगा, एक दो दिन मेहनत कर कर छोड़ने से कुछ नहीं होगा, लगातार मतलब कि पर डे आपको मेहनत उतना ही करना होगा जितना आपने कल मेहनत किया, उससे ज़्यादा फिर दूसरे दिन करना है, उससे ज़्यादा तीसरे दिन, मतलब मेहनत को और भी बढ़ाते जाना है, तब जाकर आप यूट्यूब पे ग्रो कर पाएंगे, ऐसे आप ग्रो नहीं कर पाएंगे। एक भाई का कहना है सर बिजली विभाग का फॉर्म में पर्सनल डिटेल डीओबी फिल नहीं हो रहा है, तो मैं इस पर देखूंगा, अगर इसका कोई प्रॉब्लम होगा या कोई बग होगा तो ये सही हो जाएगा, अन्यथा इस पर मैं जो है एक वीडियो बना दूंगा। एक भाई का कहना है कॉलेज में एडमिशन के लिए ऑनलाइन करते समय गलती को कैसे सुधारें। तो देखिए कॉलेज में अगर एडमिशन के लिए आप ऑनलाइन करते हैं, कोई गलती हो जाती है तो एडमिशन के समय इससे आप सुधार सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगला कमेंट एक स्टूडेंट के द्वारा पूछा गया है कि सर जी मैं एमए के लिए पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई की थी फर्स्ट सेमेस्टर का, आ, उसमें इनका जो है डिफेक्टिव बता, बताया था आय के कारण। इन्होंने पच्चीस पाँच दो हज़ार चौबीस को आय फिर से इन्होंने अपलोड किया है, मैसेज आया है अट्ठाईस पाँच दो हज़ार चौबीस को आय अपलोडेड कर दी हूँ, अभी तक स्टेटस में शो नहीं कर रहा। तो देखिए इसको अपडेट होने में समय लगेगा, इस चीज़ों को लेकर परेशान नहीं होना है। एक भाई का कहना है कि सर जेपी यूनिवर्सिटी का मेरिट लिस्ट आ गया, अब उसका एडमिशन कैसे होगा, अलॉटमेंट लेटर तो आया ही नहीं। तो देखिए अलॉटमेंट लेटर नहीं आया है, जेपी यूनिवर्सिटी का मेरिट आया है, उसमें जो कॉलेज आपको मिला है उसी का प्रिंट आपको लेना है, जो अलॉट आपको हुआ है अपना एप्लीकेशन नंबर से देख लीजिए, और जहाँ भी मिला है उससे लेकर ही आप जाकर नामांकन ले सकते हैं। एक भाई का कहना है आप अपना नंबर दे सकते हैं भैया। देखिए मेरा नंबर तो देने के लिए दे सकता हूँ, लेकिन इतना सारा ऑलरेडी काम है कि अगर एक एक लोगों से मैं बात करूँ तो फिर काम नहीं हो पाएगा। इसलिए मैं अब संडे को मैं आपसे बात करता था, लेकिन अभी आ, कुछ दिन जो है Sunday QNA चलेगा, फिर मैं आपको नंबर दूंगा, नंबर से भी मैं बात करता हूँ। अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर होंगे तो आप जानते होंगे, वैसे नंबर आप लिख सकते हैं। नंबर ऐसे बंद रहता है, ये संडे को मैं खोलने की कोशिश करता हूँ। नंबर मेरा है नब्बे साठ सड़सठ उनतीस पैंसठ, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। संडे को ही सिर्फ करिएगा, आपसे बात हो सकती है अगर नंबर ऑन रहता है तो। अब अगला कमेंट एक भाई का है, इनका कहना है कि आप विलेज वालों के लिए न्यू न्यू वीडियो बनाइए और उसमें जिसमें उसका अधिकार है उसके बारे में सारी चीज़ें के बारे में बताइए। तो भाई आप देखते होंगे मैं जो भी अपडेट आता है तो उन चीज़ों के बारे में डिटेल में बताता हूँ कि आप इसका बेनिफिट लीजिए, लोगों को बताइए। तो जो अपडेट आएगा मैं आपको दूंगा ही, चाहे वो बेनिफिट आपके लिए हो या अन्य लोगों के लिए हो, वो मैं देने का काम आपको करूंगा ही। बाकी मेरिट लिस्ट कब आएगा, इलेवेंथ का पूछ रहे होंगे, तो ये कभी भी जारी किया जा सकता है। इसके अलावा अब एक भाई का कहना है जनरल वालों का जो है ये फ्री कोचिंग योजना का लाभ मिलता है या नहीं, ये आप नहीं ले पाएंगे, ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर पूछ रहे हैं कि टेंथ प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले लेने के लिए क्या प्रोसेस है लेने के लिए, तो ये जब मार्कशीट आपका आ जाएगा तो ये सब डिटेल वहाँ से आ जाएगा, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतने सारे कमेंट थे जो आपके द्वारा पूछे गए थे, जिसके बारे में मैंने बताया। वैसे बहुत सारे कमेंट हैं जो आप यहाँ से देख पाएंगे, बहुत सारे लोग मिलना चाहते हैं, तो बहुत जल्द मैं मीटअप रखूँगा। तो अगर आप कहेंगे तो मैं आ, मीटअप के बारे में अगले संडे को मैं बात करूंगा आप सभी को। बाकी यहाँ पर और भी सवाल है, लेकिन वीडियो काफ़ी ऑलरेडी लंबा है। बाकी इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। आपके अगर सवाल का जवाब मैं नहीं दे पाया तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। फिर अगले संडे को क्यू एन ए थ्री लेकर आऊँगा, तो उसमें आप अपने कमेंट को रख सकते हैं, मैं उसमें आपकी जवाब देने के काम करूँगा। बाकी वीडियो को शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।